कम से कम मैं तो भारतीय क्रिकेट टीम जिस जगह पर बैठेगी इस मैच के दौरान, वो सामने देखिए कि वहाँ मैच होना है स्टेडियम में, ठीक है, कि खिलाड़ियों की बैठने की जगह है। और जो मैं बता रहा था आपको कि खिलाड़ी जो हैं वो इसी सीढ़ी से जो है वो आते हैं। आप देख रहे हैं तस्वीरों में ये जो लगा हुआ है, यहाँ पे जो खिलाड़ी रहते हैं वो बैठते हैं dresing room में और इसी तरीके हुए देख रहे हैं। मुझे भी अच्छा लग रहा है कि मैं <laughs> इन सीढ़ियों से उतर रहा हूँ। कभी महेंद्र सिंह धोनी, Virat Kohli, रोहित शर्मा और 27 तारीख को कई यहाँ बैठते हैं और यहीं से बैठ के जो है पूरा गेम देखते हैं उस तरफ और आकलन करते हैं कि जो खेल हो रहा है। राहुल द्रविड़ चूँकि अभी कोच हैं वो उसके साथ ये dresing room है जहाँ खिलाड़ी रहते हैं। अंदर में अब आप जब जाएंगे तो उनके रिफ़्रेश होने का ये देखिए जकूजी वगैरह देखिए, ये यहाँ पे भारतीय क्रिकेट टीम और जो न्यूजीलैंड की टीम है वो यहाँ पर dresing room, कैंटीन, खाने पीने का रहता है वहाँ पे, नहीं खाने पीने। ये क्या ग्लास के नीचे इसमें है मेडिकल रूम है और ये बैठने का खिलाड़ी लोग का। तो यहाँ से निकलते हैं खिलाड़ी और यहाँ से निकल कर जो है फिर यहाँ पे आते हैं और यहाँ से फिर ग्राउंड का मज़ा लेते हैं ये सामने में जो है। अब हम आपको थोड़ा सा थोड़ी तस्वीर जो है आ, आ, दो कदम चल के ये भी दिखा देते हैं कि किस तरह की तस्वीरें हैं। ये देखिए आ, आ, ये इंडिया के खिलाड़ियों की बैठने की जगह है और जो मैं बता रहा था आपको कि खिलाड़ी जो हैं वो इसी सीढ़ी से जो है वो आते हैं और उतरते हैं और फिर खेलने जाते हैं। जो dresing room होता है वो इस तरह का होता है। आप देखिए कि ये आप देख रहे हैं तस्वीरों में ये जो लगा हुआ है, यहाँ पे जो खिलाड़ी रहते हैं वो बैठते हैं dresing room में और इसी तरीके से आप Virat Kohli या रोहित शर्मा या ईशान किशन या एम एस धोनी को उतर कर मैदान में जाते हुए देख रहे हैं। मुझे भी अच्छा लग रहा है कि मैं <laughs> इन सीढ़ियों से उतर रहा हूँ। कभी महेंद्र सिंह धोनी, Virat Kohli, रोहित शर्मा और 27 तारीख को कई और खिलाड़ी जो हैं ईशान किशन जैसे, सूर्या जैसे खिलाड़ी इसी सीढ़ी से नीचे उतरेंगे और यहाँ आएंगे और यहीं पर वो बैठेंगे। दूर से दिखाओ बिमल जरा सा। <laughs> कम से कम मैं तो भारतीय क्रिकेट टीम जिस जगह पर बैठेगी इस मैच के दौरान, वो सामने देखिए कि वहाँ मैच होना है स्टेडियम में, ठीक है। और यहाँ भारतीय क्रिकेट टीम जहाँ मैं बैठा हूँ, हो सकता है कि यहाँ सूर्या बैठे हो बैठे या ईशान किशन बैठे। मैं जब मैच होगा सत्ताईस तारीख को तो ज़रूर देखूंगा कि मैं जिस चेयर पे बैठा हूँ इस चेयर पे कौन खिलाड़ी बैठता है। होते हैं वो कैसे dresing room से निकलते हैं और जाते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी कहाँ रहेंगे वो हम आपको दिखाते हैं। ये सीढ़ी देख रहे हैं, आपको कुछ याद आ रहा है? जब आप टीवी स्क्रीन पे देखते हैं कि इसी सीढ़ी से खिलाड़ी नीचे उतरते हैं और नीचे उतर कर वो सामने देखिए खेलने के लिए मैदान में जाते हैं। यहाँ इस तरफ देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, ये बैठने के लिए जगह है जो dresing room से जो आप कभी कभी देखते हैं कि खिलाड़ी राहुल द्रविड़ या जो भी हैं उस तरह के खिलाड़ी जो कोच हैं जो पूरा देखते हैं खेलों को, वो देखिए वहाँ बना हुआ है ये।
यहाँ बैठते हैं और यहीं से बैठ के जो है पूरा गेम देखते हैं उस तरफ और आकलन करते हैं कि जो खेल हो रहा है। राहुल द्रविड़ चूँकि अभी कोच हैं वो, उसके साथ साथ fielding coach, batting coach, bowling coach, वो सब लोग यहाँ बैठते हैं और यहीं से जो है खेल को वो देखते हैं। और इस तरफ जो है ये dresing room है जहाँ खिलाड़ी रहते हैं। अंदर में अब आप जब जाएंगे तो उनके रिफ़्रेश होने का, ये देखिए जो ये ड्रॉअर बना हुआ है, इसका भी कुछ मतलब रहता होगा। क्या है इसे, इसमें क्या रहता है? वो सामान रखता है। मेन dresing room यही हुआ, एक उधर दूसरे टीम का और ये एक, एक, एक टीम का। तो ये dresing room हम दिखा रहे हैं आपको जहाँ पे खिलाड़ी, देखिए जकूजी वगैरह देखिए, ये यहाँ पे भारतीय क्रिकेट टीम और जो न्यूजीलैंड की टीम है वो यहाँ पर dresing room के वॉशरूम, वॉशरूम हम आपको दिखा रहे हैं। jsca स्टेडियम का dresing room का वॉशरूम है ये। हैं दीदी लोग हंस रही है हमको देख के। उधर देखिए कैंटीन है, हाँ कैंटीन है उधर, और कैंटीन खाने पीने का रहता है वहाँ पे, नहीं खाने पीने। ये क्या ग्लास के नीचे इसमें है मेडिकल रूम है, और ये बैठने का खिलाड़ी लोग का। तो ये है dresing room, जिस dresing room की चर्चा होती रहती कि dresing room में ये हुआ, dresing room में वो हुआ, उस खिलाड़ी के साथ ऐसी बातचीत हुई वैसी हुई, सारा खेल यही होता है। दीदी लोग अभी हैं लेकिन मैच वाले दिन यहाँ फटक भी नहीं पाइएगा। <laughs> तो ये है dresing room का पूरा खेल दिखा रहे हैं आपको। ये दोनों, दोनों टीमों के लिए है। ये इस तरफ देखिए, ये जो हम आपको दिखा रहे हैं ये हो गया भारतीय या जो भी टीम है उसके लिए, और ये दूसरा जो है ये हो गया सर, ये हो गया जो अगेंस्ट टीम है उसके लिए। ये पूरा प्रॉपर तरीके से जो है यहाँ पे बना हुआ है। खिलाड़ी आएंगे वो अपना सारा ड्रेस वगैरह सामान वगैरह उस तरह के ड्रॉअर में रखते हैं। और ये बैठने के लिए हो गया, वॉशरूम हमने आपको दिखाई दिया, बाज़ाब्ता टीवी लगा हुआ है। इसी तरीके से यहाँ से निकलते हैं खिलाड़ी और यहाँ से निकल कर जो है फिर यहाँ पे आते हैं और यहाँ से फिर ग्राउंड का मज़ा लेते हैं। ये सामने में जो है यहाँ पर ये तमाम आप देख रहे हैं कि लगा हुआ है, जिसमें जो भारतीय क्रिकेट के लिए सबसे उम्दा जो प्रदर्शन रहा है उसकी तस्वीरें यहाँ पर लगी हुई है। ये जो स्टेयर्स देख रहे हैं, इसी स्टेयर्स से खिलाड़ी dresing room की तरफ जाते हैं। यहाँ हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं इस अभी फ़िलहाल ग्राउंड में, जिस ग्राउंड पर मुकाबला होना है। इस तरह आप देखिए कि जो भारतीय क्रिकेट टीम और न्यूजीलैंड के बीच मुकाबला होना है उसके लिए ये ख़ास तौर से जो वी वी आई पीज़ लोग रहेंगे उनके लिए ये पूरा ब्लॉक रहता है, जहाँ पर जो B B V I P guest रहते हैं वो यहाँ पर पहुँचेंगे। और ये जो आप देख रहे हैं हमारे ठीक तरफ, इस तरफ ये ग्राउंड है। जो लोग भी आमतौर पर टीवी में देखते हैं या गांव में हैं वो देख नहीं पाते हैं स्टेडियम में आके, तो हम आज आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से क्रिकेट मैच होता है। आप ये देखिए ये ग्राउंड है और वहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो पिच है उसको ख़ास तौर से आ, उसका ख़ास ख्याल रखा जाता है। जो ग्राउंड मैन होते हैं, जो पिच के देखभाल करने वाले लोग होते हैं, वो वहाँ पर मौजूद हैं। सामने देखिए एम एस धोनी पवेलियन है, और एम एस धोनी पवेलियन के ठीक नीचे जो है अलग अलग बॉक्स बने हुए हैं और इस तरह पूरा स्टेडियम हम कहेंगे बिमल को कि आपको दिखाए। आप ये देखिए कि ये जो आप देख रहे हैं अमिताभ चौधरी पेवेलियन इस तरफ दिखा रहे हैं, इसमें अलग अलग बॉक्स बने हुए हैं जिसके कि टिकट पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार तक के टिकट होते हैं। जो टिकट लेते हैं वो बॉक्स में जाते हैं। और यहीं पर जो है ये जो इस तरफ आप देख रहे हैं ये पर्दा वाला जो देख रहे हैं जगह, ये है आपको dresing room. ये पूरा dresing room का ये एक इलाका है। आप जो मैच देखते हैं ग्राउंड में खेलते हुए, जहां हम मौजूद हैं, यहाँ 27 तारीख को भारत और न्यूजीलैंड के बीच मुकाबला होना है। देखिए आप टी ट्वेंटी मैच में आप देखते होंगे कि जो खिलाड़ी बैठे हुए रहते हैं, ये इंडिया का जो है बैठने वाला जो खिलाड़ी बैठते हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। यहीं यहीं से खिलाड़ी बैठते हैं और यहाँ से आप फिर जो है निकल कर ये सामने स्टेडियम की तरफ, मतलब पिच की तरफ जाते हैं खेलने के लिए। और ये दूसरी तरफ आपको हम दिखाएंगे कि ये सीढ़ी है, ये देखिए यही dresing room से सीढ़ी है। इसी सीढ़ी के ज़रिए जो है खिलाड़ी नीचे उतरते हैं और नीचे उतर के यहाँ तक पहुँचते हैं। इस तरफ आप देखिए कि ये न्यूजीलैंड का जो है, न्यूजीलैंड के खिलाड़ी यहाँ पर बैठेंगे। ये न्यूजीलैंड के खिलाड़ियों के बैठने की जगह है जहाँ न्यूजीलैंड के खिलाड़ी बैठेंगे और यहाँ से सामने से dresing room से उतरकर ये खिलाड़ी मैदान में पहुँचेंगे। अभी आप देख रहे हैं कि ग्राउंड जो है वो पूरे तरीके से तैयार है। बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है ये रांची का jsca स्टेडियम। और ख़ास तौर से जो jsca स्टेडियम के अधिकारी हैं उन्होंने इस स्टेडियम की खूबसूरती ही नहीं बढ़ाई है, इसका एक मान भी बढ़ाया है। जो पवेलियन होता है वो भी हम तस्वीरों के ज़रिए आपको दिखाते हैं कि ये देखिए जो आप देखते हैं कि खिलाड़ी जो हैं वो जब खेलते हैं बाउंड्री जो होता है वो इस तरह से लगाया जाता है। आप देखिए यहाँ पे लगा रहे हैं ये ये पूरा का पूरा जो है जिस पे अलग-अलग ब्रांड के प्रचार आप देखते हैं वो कमोबेश इसी तरीके से लगता है। और यहीं पर फिर रस्सा रहता है, वो आप जो देख रहे हैं वो बाउंड्री बनाया जा रहा है। कैसे बाउंड्री बनाया जा रहा है वो भी हम आपको तस्वीरों में अभी दिखाएंगे कि किस तरीके से बाउंड्री बनाया जाता है। और उस बाउंड्री के, के चारों तरफ जो है एक तरह से ये डाला जाता है, रस्सा डाला जाता है और उसी रस्से को क्रॉस करके जो है खिलाड़ी चौका को रोकते हैं और इस तरह से रोकते हैं। आप देखिए कि दोनों ही टीम के जो ख़ास तौर से ये ये देखिए बाउंड्री बनाने का यहाँ पे है कि जिस तरीके से पूरा एक लेंथ जो होता है उसकी नापी करके उसको बनाते हैं। तस्वीरें जो हैं वो काफ़ी खूबसूरत है। और इस jsca स्टेडियम की सबसे बड़ी खासियत जो है दो वो जो बॉक्स देख रहे हैं जिसमें कि चेयर नहीं लगा हुआ है, वो बॉक्स खास तौर से इसलिए खास है कि आप वहाँ पे पूरे फैमिली के साथ, इस तरफ थोड़ा दिखाना भी मन, हाँ ये जो बॉक्स देख रहे हैं वहाँ पे आप पूरे फैमिली के साथ या अपने पूरे सोसाइटी के साथ उसको बुक कर सकते हैं और उसमें बैठ के आराम से आप क्रिकेट का मज़ा ले सकते हैं। उसके लिए अलग से आपको चार्ज देने होते हैं, वो आप चार्ज दीजिए और उसके बाद जो है आप आराम से जो है पूरे क्रिकेट का मज़ा लीजिए। ये इस तरफ मीडिया बॉक्सेस हैं जो उस तरफ हम आपको दिखाएं कि मीडिया बॉक्सेस हैं। तो तैयारी पूरी है।